किसान साथियों, ये मेरा आम्रपाली का पेड़ है और मैंने तीन चार पेड़ लगाए हैं आम्रपाली के, जिनमें से ये सबसे बड़ा ये दो साल का पेड़ है और एक पेड़ ये है, ये जो सामने दिखाई दे रहा है, ये वाला। ये वाला ये है और एक उधर है, ये ये वाला पेड़ जो है ना, ये वाला पेड़। अब इस पेड़ में बहुत ही, अगर आप इसे ध्यान से देखो तो इसमें लगभग जहाँ पर ये आप ये शाखा देख रहे हैं, मोल देख रहे हैं, यहाँ पर सभी जगह इसमें फ्लावर आए थे, बहुत ज़बरदस्त फ्लावर थे। ये देखिए, मैंने इसे कटिंग की थी, यहाँ से कटिंग की थी और इसको मैंने एक तरह से कनोपी देने का प्रयास किया है। इसको मैं थोड़ा सीधा करूँगा पेड़ को यहाँ से। और अब देखिए, अगर इसे आप चारों तरफ से देखो तो बहुत सुंदर पेड़ है। इस कटिंग के संबंध में मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि छोटे पौधों को जल्दी से बड़ा कैसे करें, जिनमें पहला काम तो ये होता है कि समुचित मात्रा में गोबर की खाद, न्यूट्रेंट, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास आपको देना है। उसके साथ में आप थोड़ा बोन मील भी दें और माइकोराइजा का अवश्य प्रयोग करें साल में एक बार। <clears throat> जब अब देखिए, जब इसमें हर टहनी पर इस पर इस प्रकार ही कोहर आया था, ये देखिए, जिसे हम मंजर भी बोलते हैं। अब कुछ झड़ने के बाद में गिनते हैं, इस पर तीन आम ये हैं, तीन ये हैं, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, इस पर अट्ठारह आम हैं। इसमें इसमें आपको क्या विशेषता नजर आ रही है, एक चीज बड़े ध्यान से देखिए, मैं क्यों ये वीडियो बना रहा हूं आज जो है ना। इन सभी जगह पर इतने ही मतलब मंजर आया हुआ था और मैं मानता हूं कि इतने ही आम होंगे। तो अगर 18 हैं तो आप गिन लीजिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, तेरह इसमें शाखाएं थे जिन पर मंजर आया था। अगर हम इसमें तेरह शाखाओं पर मान लें और चौदहवीं ये है जिसमें आम आए थे, जिसमें अट्ठारह आम मैंने गिनाए हैं, आप एवरेज दस ले लीजिए तो चौदह शाखाओं में दस का मतलब है एक सौ चालीस आम आना। एक सौ चालीस को भी आप बोल जाइए कि हम कहते हैं कि बाद में हमारे सौ आम बचेंगे। अगर एक आम आपका तीन सौ ग्राम का होगा तो हमें मिनिमम इसमें तीस किलो आम मिलना था।
लेकिन वो सारा मैंने तोड़ दिया। क्यों तोड़ दिया? मैंने सिर्फ ये दिखाने के लिए किया था। आप जानते हैं कि वैज्ञानिक पृष्ठभूमि होने से मेरा काम है प्रयोग करते रहना। केवल एक यही पेड़ जगह मैंने रखा था और बाकी सब में तोड़ दिया। तो आप देखिए इसमें कोई भी नई फुटान नहीं हुई है, क्योंकि जितनी एनर्जी है वो सब इस आम में जा रही है। और यहाँ पर देखिए कितनी बढ़िया एनर्जी है, ये देखिए, और कितनी अच्छी मोल है। हर जगह ये तीन तीन आपको शाखाएं मिली हैं। तो आप देखिए कितनी अच्छी कैनोपी बनेगी। जब थोड़ा बड़ा होगा तो मैं इसमें फिर चयन करूंगा कि क्या कुछ मुझे काटना है या नहीं काटना है। आम की कटिंग पहली कैसे करते हैं, दूसरी कैसे करते हैं, एक अलग वीडियो में मैं ये आपको बताऊंगा। ये देखिए, पहले मैं जितने भी जो रिसर्च सेंटर हैं उनके रिसर्च पेपर पढ़ता हूं, उनकी किताबें पढ़ता हूं, फिर उन्हें अपने यहाँ पर एक्सपेरिमेंट करता हूं और तब मैं वीडियो बनाता हूं। यही फ़र्क है Amazing Kisan चैनल में और दूसरे चैनल्स में। अगर मैं इस पे ये आम लेने का थोड़ा प्रयास करता या लालच में आ जाता तो मेरे यहाँ पर ये फुटान नहीं आती। ये देख लीजिए, प्रत्यक्ष को प्रमाण की कोई भी आवश्यकता नहीं। तो किसान साथियों, पहले तीन वर्ष में जैसे ही आपका आम पर बोर आए, आप उसको हटा दीजिए, बोर मत रखिए। पहले तीन साल ये काम करिए और चौथे वर्ष से फिर आम लेना शुरू करिए। आप देखिए भरपूर आम मिलेंगे। ये है पहला काम। दूसरा काम ये है कि यहाँ पर अगर आपका हो सके तो अक्टूबर या नवंबर में आप इसमें अच्छा खोरा लगाइए और थोड़ा सा यहाँ पर बढ़िया, इससे तने से करीब थोड़ा दूर जहाँ तक इसकी कैनोपी हो, प्रत्येक पौधे में यही फार्मूला है, कैनोपी हो वहाँ पर अच्छा खासा खाद लगाइए। खाद में आपका कंपोस्ट भी होना चाहिए, डीएपी भी होना चाहिए, बोन मील भी होना चाहिए, माइकोराइजा भी होना चाहिए, और आप जो है ये क्या नाम है ट्राइकोडर्मा भी डालिए, सुडोमोनास भी डालिए, और आप ये जो सागरिका आता है इसको भी डालिए। और फिर देखिए जैसे ही कोहर तोड़ेंगे पहले तीन साल में आपका पौधा कितना भरपूर होगा और बाद में मिलेंगे आम ही।
इसी के साथ।
विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।